नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम LT TET के लिए एक और मॉक टेस्ट आपके बीच में लेके आए हैं, जिसमें फिर से 120 क्वेश्चंस रहेंगे। इसमें एचपीजीके के प्रश्न नहीं हैं एंड I hope कि आप लोगों के लिए ये क्लासेस उपयोगी साबित हो रही होंगी। तो चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं हम आज के इस प्रश्नोत्तरी को और इस मॉक टेस्ट नंबर दो को। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देखिए मैंने पहले भी बोला था कार्यालय हिंदी से रखा गया है पहला प्रश्न। यहाँ पर रेजोल्यूशन के लिए उचित शब्द। देखिए जितने भी शब्द जो हैं, कई बार क्या होता है कि इस प्रकार के शब्दों को हम अपने निजी ज़िंदगी में भी बहुत बार इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अंग्रेजी मीनिंग हमें आ जाता है, हिंदी मीनिंग हमें उसका कई बार पता नहीं चलता है। तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर हो जाएगा देखिए वो होगा संकल्प। ज्ञापन क्या कहते हैं, वो मेमोरेंडम होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, इसको आप याद रखिएगा। स्मरण पत्र यानी कि रिमाइंडर, ऐसे करके आपको ये ध्यान रखना था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए जिसे जाना न जा सके वो कहलाता है आपका अज्ञेय, इसे भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है करुण रस का स्थायी भाव, ये है आपका जो भारतीय काव्यशास्त्र से प्रश्न पूछा हुआ देखना, ये हमने बहुत बार पढ़ लिया था। तो करुण रस का जो स्थायी भाव माना जाता है वो शोक होता है। कंगाली में आटा गीला होना का अर्थ क्या होता है, यहाँ पर अभाव की स्थिति में हानि होना, कि पहले से ही अभाव है और बावजूद उसके जो है फिर से हानि हो गई, ठीक है, इसको आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिंदी के विशाल मंदिर की वीणा पाणी किसे कहा जाता है, तो ये कहा गया था देखना मीरा को, इसको आप ध्यान में रखिएगा। हिंदी के विशाल मंदिर की वीणा पाणी और मीरा को निराला की मुंह बोली बहन भी माना जाता है। कल्पना लोक का कवि ये सुमित्रा नंदन पंत जी को कहा जाता है। इसके साथ साथ इसे अप्सरा लोक का कवि भी बोला जाता है। संवेदनशील इंद्रिय बोध का कवि भी इसको कहा जाता है, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। शब्दशिल्पी भी इसको ही कहते हैं। प्रकृति का सुकुमार कवि भी पंत को ही कहा जाता है। तो ये जो सारे नाम हैं देखना इनके एक बार याद रखिएगा। किस काल को हिंदी का दूसरा स्वर्णयुग कहा जाता है, तो ये था आपका आधुनिक काल। क्यों कहा जाता है, क्योंकि इस युग में साहित्य की हर एक विधा जो है वो रही। जयद्रथ वध किसकी रचना है, तो ये आप सब लोग जानते हैं, ये है मैथिली शरण गुप्त की रचना। और मैथिली शरण गुप्त की ये किस प्रकार की रचना है ये भी आपको ध्यान रख लेना है। ये प्रबंधात्मक कृति है। प्रबंध काव्य के अंतर्गत ये आता है आपका खंड काव्य, जिसमें जयद्रथ के वध की बात की गई है, यानी कि महाभारत की पृष्ठभूमि पर आधारित ये रचना रही है, ठीक है। नेक्स्ट आता है स्कंदगुप्त और ध्रुव स्वामिनी प्रसाद की किस विधा की रचनाएं हैं, तो स्कंदगुप्त आप सब लोग जानते हैं ये इसका नाटक है, बहुत ही महत्वपूर्ण नाटक है, देखना याद रखिएगा दोनों को ही। ध्रुव स्वामिनी इसका अंतिम नाटक है। और जयशंकर प्रसाद के नाटकों में ऐतिहासिकता हमें जो है वो ज़्यादा देखने को मिलती है। हरी घास पर क्षण भर किसकी काव्यात्मक कृति है, तो ये है अज्ञेय की कविता। और इसमें आपको ध्यान रख लेना है कि ये कविता संग्रह भी रहा है इसका, और ये सबसे इसकी पहली प्रौढ़ रचना मानी जाती है, प्रौढ़ रचना, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आकाशदीप किसकी कहानी है, आकाशदीप जो कहानी संग्रह है जयशंकर प्रसाद का, और कहानी भी इसी शीर्षक से इसने लिखी थी, ठीक है। आगे आता है यहाँ पर नरसिंह जी का मायरा किसकी रचना है, तो ये आप सब लोग जानते हैं मीराबाई की रचना है, देखना ये।
काग के भाग बड़े हरि हाथ से ले गए माखन रोटी पंक्ति किसकी है? तो ये है आपके रसखान की पंक्तियां जिसमें वात्सल्य रस जो है दिखाया गया है। सैंधव किसका पर्याय है? सैंधव होता है घोड़े को, घोड़े को यहाँ पर है के नाम से भी जाना जाता है, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आता है यहाँ पर असंगत कथन का चयन कीजिए। प्रारूपण अंग्रेजी के ड्राफ्ट का हिंदी अर्थ है, बिल्कुल सही बात है देखना। प्रारूपण सदैव अन्य पुरुष में ही लिखा जाता है, बिल्कुल सही है। प्रारूपण की भाषा मुहावरेदार होनी चाहिए, नहीं, उसकी भाषा जो है सरल होनी चाहिए, स्पष्ट होनी चाहिए। अयोगवाह कौन सा है? तो ये आप सब लोग जानते हैं, ये है अह, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आता है कल सुनना मुझे किस आधुनिक काल के कवि की रचना है? तो ये है आपका सुदामा पांडे धूमिल की रचना, फेमस है देखना, धूमिल से जरूर प्रश्न आ जाता है। गजल का शाब्दिक अर्थ होता है प्रेमी और प्रेमिका की आपसी जो प्रेमपूर्ण वार्तालाप होती है उसको ही क्या कहा जाता है? गजल। गजल किस भाषा का शब्द है? ये है अरबी का शब्द। विष्णुई संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? ये थे आपके जम्भनाथ। वीरभान ने साधु संप्रदाय चलाया था, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा जगजीवन दास का सतनामी संप्रदाय, ये आप सब लोग जानते हैं, बहुत बार पूछा जाता है इसको देखना। और जो हरिदास निरंजनी इसके नाम से ही था, निरंजनी संप्रदाय। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है भिक्षुक कविता के रचयिता कौन है? तो भिक्षुक सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। और ये आपकी किस प्रकार की है देखना, करुण रस से संबंधित। रामचरितमानस ने सबसे पहले जो सॉरी रामचरितमानस तुलसी ने सबसे पहले किसे सुनाई थी? तो ये रसखान को सुनाई थी। यहाँ पर अगर आपको प्रश्न ऐसा पूछे कि रामकथा सबसे पहले किसने किसको सुनाई थी, तो वो शिव ने पार्वती को सुनाई थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। व्यष्टि चेतना का कवि किसे कहा जाता है? ये ये कहा जाता है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय को, बाईस का बी हो जाएगा, ठीक है। और मैथिली शरण गुप्त राष्ट्र कवि हैं। धूमिल समकालीन कविता के कवि या साठोत्तरी कवि रामधारी सिंह दिनकर, इन्हें डिप्टी राष्ट्र कवि कहा था इन्होंने स्वयं को, ये भी आप ध्यान में रख लेना। जिन ध्वनियों के उच्चारण में नाम मात्र समय लगे वे क्या कहलाती हैं? तो ये है आपकी ह्रस्व स्वर ध्वनियाँ, यानी कि जिसमें बहुत कम समय लगता हो। प्रेमचंद का कौन सा उपन्यास दहेज प्रथा व अनमेल विवाह पर आधारित है? तो ये है आपका निर्मला। जबकि गबन जो है ये जो मध्यवर्गीय परिवार है देखना उसकी आभूषण प्रियता पर आधारित है। कर्मभूमि जो है दलित समस्या पर आधारित है। सेवा सदन ये जो है बाजार हुस्न के नाम से भी जाना जाता है और ये जो है आपका वैश्य जीवन पर आधारित है। आलवारों की संख्या कितनी बताई गई है? तो आलवार थे बाईस, चौरासी थे सिद्ध और सिक्सटी थ्री जो थे वो थे नैनार, याद रखना है। कहा करूं हम बैकुंठ जाई पंक्ति के रचनाकार, ये थे परमानंद दास, इसको भी आप ध्यान में रख लेना। भगवान राम ने तुलसी द्वारा अनुनय किस पुस्तक में किया गया है? यानी कि राम से तुलसी अनुनय किस रचना में करते हैं? तो ये विनय पत्रिका में करते हैं, इसको भी आप ध्यान में रखिए, ये प्रीवियस ईयर पेपर में प्रश्न पूछा हुआ है देखना। जहांगीर जस चंद्रिका किसकी रचना है? तो ये केशवदास की रचना। केशव की रचनाएं भी इंपॉर्टेंट है, वो आपको एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, एक बार इनको जरूर नजर दौड़ाना है आपने। तो आप अगर इससे आपको लग रहा है कि कुछ क्वेश्चन कहीं गलत हो रहे हैं तो शायद पिछली पिछले पेपर में या पिछला जो मॉक टेस्ट हमने किया था उसमें एक प्रश्न था भूषण से रिलेटेड, जिसमें शायद 105 आना था और मैंने गलती से वहाँ पर कुछ और आपको बता दिया था कि जो शिवराज भूषण में अलंकारों की या दोहों की या कुछ ऐसा था उसमें प्रश्न, ठीक है, उसको देख लेना। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो ये आप सब लोग जानते हैं, लॉर्ड वेल्सली ने 10 जुलाई 1800 में की थी, ठीक है, कलकत्ता में है ये फोर्ट विलियम कॉलेज। और जॉन गिलक्राइस्ट जो है यहाँ पर हिंदी विभाग के प्रथम अध्यक्ष रहे, ठीक है। प्रगतिवाद के कालखंड का अंतिम वर्ष माना जाता है, तो प्रगतिवाद चला था 1936 से लेकर के 1943 तक, इसको याद रखना, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर भ्रूण हत्या किसकी रचना है? तो भ्रूण हत्या जो है ये भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना है, देखना, और ये निबंधात्मक कृति है, इसको भी आप ध्यान में रखिए। हिंदी को भारतवर्ष में आप किस वर्ग में रखते हैं? तो हिंदी है भारतवर्ष की राजभाषा, और 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है, ये भी आप ध्यान में रखिएगा कि इसे राजभाषा का दर्जा जो है वो प्राप्त हुआ था। रानी केतकी की कहानी का अन्य नाम है आपका उदयभान चरित, ये किसकी रचना है? ये है इंशाअल्लाह खां की रचना, ये भी आपने ध्यान रखना है, कई बार पूछता है। और जो इंशाअल्लाह खां थी इसकी भाषा कैसी रही, इसकी चटकीली मिटकीली मुहावरे नुमा भाषा इसकी रही है। नेक्स्ट है प्रेमचंद की कहानी कौन सी नहीं है? तो यहाँ पर इंद्रजाल जो है देखना वो इसमें नहीं है, ये है जयशंकर प्रसाद की। बाकी नमक का दरोगा, ठाकुर का कुआं कुआं और पंच परमेश्वर इसकी प्रसिद्ध कहानियां रही हैं। निर्गुण कौन देश को वासी पंक्ति किसकी है? तो ये है सूरदास की देखना, जो कि गोपियां उद्धव को कहती हैं। कंकाल किसकी रचना है? कंकाल जयशंकर प्रसाद का प्रसिद्ध उपन्यास है, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आता है दादू दयाल का संबंध किस काल से है? तो आप सब लोग जानते हैं दादू दयाल जो हैं ये भक्तिकालीन जो आपकी संत काव्यधारा के लेखक रहे हैं, ठीक है, इसको भी आपने याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए रामचरितमानस में मुख्य रस, तो ये शांत रस में इसकी रचना हुई है। सूरसागर में अधिकतर पद हैं, तो इसमें बाल लीला के पद जो है सबसे ज्यादा रखे गए हैं। उर्दू किस भाषा का शब्द है? उर्दू है आपका तुर्की का देखना। तुर्की से आपको एक और चीज़ ध्यान रख लेनी है कि उर्दू का मतलब है शाही शिविर, और इसी के चलते उर्दू को शाही शिविर या खेमे की भाषा या डेरे की जुबान भी बोला जाता है, इसको याद रखिए। हिंदी की विशेषता है तो हिंदी है वियोगात्मक भाषा, ये भी आपने ध्यान रख लेना है, जबकि संस्कृत जो है वो संयोगात्मक है। हिंदी साहित्य के आरंभिक काल को हजारी प्रसाद द्विवेदी ने क्या नाम दिया? ये आप सब लोग जानते हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने ही इसको आदिकाल नाम दिया था। प्रारंभिक काल मिश्र बंधुओं ने दिया, वीरगाथा काल जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने दिया, संधि काल जो इसको किसने कहा, ये कहा था रामकुमार वर्मा ने। ढाई आखर प्रेम की कविता किसकी है? तो ये है सुनीता जैन की। सुनीता जैन एक समकालीन कवित्री हैं, इसको आप ध्यान में रखिएगा। हरिश्चंद्र को कौन सी उपाधि नहीं मिली थी? तो यहाँ पर यह था कविता का भंजक, ये इसको उपाधि नहीं मिली थी, ये थी अज्ञेय की उपाधि, इसको आपने ध्यान रख लेना है। रसकलश के लेखक कौन है? तो ये है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की रचना, जो 1931 में लिखी थी देखना, और ये इसका रीति परक ग्रंथ रहा है जो कि अवधि भाषा में लिखा गया था। ध्यान देना है, बहुत महत्वपूर्ण रचना है रसकलश। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कलाधर उपनाम किसका है? तो कलाधर नाम जो था ये था जयशंकर प्रसाद का। इसके अलावा निराला द्वारा रचित उपन्यास कौन सा है? तो यहाँ पर परिमल, आराधना और कुकुरमुत्ता ये इसकी कविता की रचनाएं हैं, जबकि अलका इसका क्या है, उपन्यास है। इसके अलावा इसके अन्य जो उपन्यास है देखिए, अप्सरा, अलका, निरुपमा, प्रभावती, काले कारनामे और चोटी की पकड़, ये हैं इसके अन्य उपन्यास। ऊंट के मुंह में जीरा का अर्थ होता है कि अधिक की लालसा में कम लाभ होना। कैंची शब्द किस प्रकार का है? तो कैंची जो है ये आपका विदेशज शब्द है देखना, जो कि तुर्की भाषा का शब्द रहा है। रचना के आधार पर वाक्य के भेद कितने होते हैं? तीन होते हैं, सरल वाक्य, मिश्र वाक्य और संयुक्त वाक्य। इनको भी आप ध्यान में रखिएगा। न नगद न रिक्त स्थान में जो उचित शब्द आएगा कौन सा रहेगा? तो न नगद न तेहरा उधार। आपको बताना है कि इसका अर्थ क्या होता है, ये आपको लिख के बताना है कमेंट सेक्शन में जाके कि न नगद न तेहरा, तेरा आएगा यहाँ पर देखना, न नगद न तेहरा उधार का क्या है आपका अर्थ क्या है। करबला किसकी रचना है? तो करबला प्रेमचंद की किस विधा की रचना है ये भी आप जरूर बताइएगा। अंडे के छिलके एकांकी है, ये है मोहन राकेश की रचना, इसको देखना है आपको। निज भाषा उन्नति है, सब उन्नति का मूल, बिना निज भाषा ज्ञान के मिटे नहीं ये कसूल, ये पंक्ति है भारतेंदु हरिश्चंद्र की। भाषा से संबंधित पंक्तियां जो है जरूर पूछी जा रही हैं, देखना एक दो वर्षों से इसमें LT TET में, तो एक बार थोड़ा सा आप इसको ज़रूर पढ़ के जाइएगा कि कौन कौन सी पंक्ति जो है भाषा के संदर्भ में या हिंदी भाषा के संदर्भ में जो भी लेखक रहे हैं उन्होंने क्या क्या अपने विचार रखे हैं, या जो राजनीतिज्ञ रहे हैं उन्होंने क्या विचार रखे थे। माला फेरत जग मुआ फिरा न मन का फेर, कर का मन का डारी के मन का मन का फेर नामक पंक्ति किसकी है? तो ये थी कबीरदास जी की प्रसिद्ध पंक्तियां, याद रखनी है आपको। किस छंद के प्रथम व तृतीय चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं? तो पहले चरण में तेरह और दूसरे में रहती हैं ग्यारह, इसमें देखना ये है आपका दोहा, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अनुप्रास का भेद कौन सा नहीं है? तो लाटानुप्रास है, छेकानुप्रास भी है, अंत्यानुप्रास भी इसमें रहेगा, भावानुप्रास इसमें नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी। प्रेमचंद का नाम नहीं था, तो प्रेमचंद का जो नाम नहीं था देखना इनमें से, वो था आपका अजायब राय। अजायब राय जो है उसके पिता थे, ध्यान देना है। छंद में यति से क्या मतलब होता है? यति का मतलब होता है विराम। जैसे हम बीच में कई बार रुकते हैं, रहीमन पानी राखिए, राखिए पर हमने थोड़ा सा विराम लिया तो इसका मतलब है यहाँ पर यति लगा है। राम के अवयव, सॉरी, रस के अवयव कितने होते हैं? तो रस के अवयव यानी कि अंग होते हैं चार, जिसमें से विभाव, अनुभाव, व्यभिचारी भाव रहता है, ठीक है, और स्थायी भाव भी रहता है। यहाँ पर ध्यान ये देना है कि रस के अवयवों में भरत मुनि ने केवल किसकी तुलना की है देखना अपने रस सूत्र में, तुलना नहीं सॉरी किसकी बात की है उन्होंने, उन्होंने सिर्फ वहां पर विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव को ही रखा, स्थायी भाव को उन्होंने स्थान नहीं दिया था। लेकिन फिर भी आपको याद रख लेने हैं कि रस के अवयव चार होते हैं, ठीक है। यहाँ पर नौ जो बताए थे देखना वो सर्वमान्य रसों की संख्या है सर्वमान्य मतानुसार, तैंतीस जो है व्यभिचारी भावों की संख्या है, और इक्यावन जो है भरत मुनि के अनुसार जो है जो टोटल भाव हैं वो उसने इक्यावन माने हैं। रास पंचाध्यायी के लेखक ये हैं आपके नंददास, रोला छंद में लिखी गई रचना बहुत ही श्रेष्ठ रचना है इसकी, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। नंददास जो अष्टापी कवियों में सबसे छोटे कवि रहे और काव्य सौष्ठव की दृष्टि से सूर के बाद दूसरे सबसे बड़े कवि माने जाते हैं।
नेक्स्ट आता है, अधिकार सुख कितना मादक और सारहीन है, प्रस्तुत पंक्ति किस नाटक की प्रारंभिक पंक्ति है? तो इन पंक्तियों से शुरुआत हुई है देखना स्कंदगुप्त नाटक की, जो कि जयशंकर प्रसाद का नाटक रहा है, जिसमें कुमारगुप्त के विलासी साम्राज्य का पतन दिखाया गया है स्कंदगुप्त में। हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास पुस्तक का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो ये हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास जो लिखा गया था रामकुमार वर्मा के द्वारा 1938 में, जिसमें आदिकाल से लेकर के भक्ति काल तक का ही वर्णन जो है वो मिलता है। निर्गुण संत काव्यधारा जो का कवि जो है वो कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर गोरखनाथ इसमें नहीं होगा। सिद्ध सामंत पद्धति में हठ योग के ठ का क्या अर्थ होता है? तो ह का मतलब है सूर्य और ठ का मतलब होता है इसमें चंद्र, ये याद रख लेना है। किस लेखक का वास्तविक नाम अबुल हसन यमीनुद्दीन था? ये था अमीर खुसरो का नाम, ऑप्शन नंबर सी। बहुत बार पूछा जाता है। अमीर खुसरो एटा के पटियाली गांव में इनका जन्म हुआ था, देखना ये भी आप ध्यान में रखिएगा, बारह सौ तिरपन में, और <clears throat> तेरह सौ छब्बीस में इनकी मृत्यु हुई थी, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। और जो ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया जो थे वो इसके गुरु रहे हैं और उसकी मृत्यु पर इसकी एक पंक्ति बहुत फेमस रही है। अगर आप में से किसी को मालूम है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर उसको बता सकते हैं। कबीर को प्रथम रहस्यवादी कवि किसने माना? ये माना था श्याम सुंदर दास ने, ये भी आप ध्यान दीजिए। काव्य रसायन किसकी रचना है? तो ये थी आपकी देव कवि की रचना, देखना। इसमें इसने शब्द शक्तियों के बारे में विस्तार से बताया हुआ है, वो भी आप ध्यान में रखिएगा। और इसकी प्रसिद्ध पंक्ति आती है अभिधा उत्तम काव्य मध्य लक्षणा लीन, ये वाली पंक्ति इसी रचना में ही आती है और इसका रीतिपरक श्रेष्ठ ग्रंथों में से एक ग्रंथ माना जाता है देवकवि का। बंगदूत के संपादक कौन थे? ये थे राजा राम मोहन राय। ध्यान रखना है, इसको भी प्रश्न में पूछा जा सकता है। पत्र पत्रिकाओं से तो प्रश्न आपको जरूर बनेगा ही बनेगा। राजा शिव प्रसाद को सितारे हिंद की उपाधि किसने प्रदान की थी? तो ये की थी अंग्रेजों ने। ठीक है, जब इनको प्रदान की गई थी तो फिर भारतेंदु मंडल के लेखकों ने आवाज़ उठाई थी कि हरिश्चंद्र को भी जो है वो भारतेंदु की उपाधि मिलनी चाहिए। इतिहास और संस्कृति के लेखक कौन हैं? ये हैं गजानन माधव मुक्तिबोध, जिसे मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जो है बैन भी कर दिया गया था 1962 के बाद, देखना इस रचना को। ठीक है, नेक्स्ट आता है स्वकीय, परकीय व सामान्य क्या है? ये है नायिका के भेद, ये भी आपको ध्यान में रख लेना है। स्वकीय क्या होता है, परकीय क्या होता है, सामान्य क्या होता है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको जो है लाइव क्लास में बताई हुई हैं। जिनको नहीं है मालूम तो वो एक बार इसके बारे में ज़रूर पढ़ के जाएँ। यहाँ पर संकलन त्रयी भी इंपॉर्टेंट है देखना, ये भी पूछते हैं। स्थान काल कार्य इसके अंतर्गत आते हैं। रेडियो नाटक को क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है अंधों का रंगमंच। ये प्रश्न बहुत बार रिपीट हुआ है देखना LT TET के एग्जाम में, तो इस बार भी इसको पढ़ के जरूर जाइए। भोजपुरी, मगही और मैथिली बोलियां, यहाँ पर बिल, बिलोया हो गया, इसको ठीक करना है आपको। मैथिली बोलियां हिंदी की किस उपभाषा में आती हैं देखना, ये आती है आपकी बिहारी हिंदी के अंतर्गत। नाम हमारा खाके हम खाकी बंदे, खाक ही से पैदा किए अति गाफिल गंदे, ये पंक्ति किसकी है? ये है आपकी मलूक दास की पंक्ति, बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति है, इसको भी आप एक बार जरूर देखिएगा। निराला की उपाधि कौन सी नहीं है? महाप्राण इसको बोला जाता है। आग और राग कवि इसको नहीं बोला जाता, ये थे दिनकर, इसको आपने ध्यान रख लेना है, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट हो सकता है देखना।
तृप्ति का कवि भी इसको बोला जाता है और ओज, औदात्य और विद्रोह का कवि भी यही रहा। ठीक है, नेक्स्ट आता है यहाँ पर शुद्ध रूप बोला गया है, तो कवयित्री का जो शुद्ध रूप है देखिए ये है कवयित्री, ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा, ये ध्यान देना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर एक बार फिर से यहाँ पर ओष्ठ्य ध्वनियाँ पूछा गया है कि इनमें से कौन सी ध्वनियाँ जो हैं वो ओष्ठ्य ध्वनियाँ हैं। तो प वर्ग की जितनी भी ध्वनियाँ रहती हैं देखना वो ओष्ठ्य हैं। क वर्ग जो है कंठ्य है, च वर्ग जो है तालव्य ध्वनियाँ हैं और त वर्ग जो है वो दंत्य ध्वनियाँ रहती हैं। इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? उद्देश्य और विधेय वाक्य के दो अंग हैं, बिल्कुल सही बात है देखना। मिश्र वाक्य में एक उपवाक्य दूसरे उपवाक्य पर आश्रित रहता है, सही है। तुम्हारा कल्याण हो, यह आज्ञार्थक वाक्य नहीं है, ये है आपका जो किस इच्छावाचक वाक्य। ठीक है, वाक्य में जिसके बारे में बताया जाता है उसे उद्देश्य कहा जाता है, बिल्कुल सही बात है देखना। विधेय होता है जो उद्देश्य करता है कार्य। हिरणों के झुंड के लिए एक शब्द है, ये है आपका मृगयूथ। ये बहुत बार पूछा गया देखना, बहुत सारे लोग इसको मृग समुदाय करते हैं, ऐसा नहीं है, मृगयूथ ही उसको कहा जाता है, ये आप ध्यान में रखिएगा। दो तीन बार ये प्रश्न रिपीट हुआ है। नेपथ्य क्या कहलाता है? नेपथ्य होता है पर्दे के पीछे का भाग, ये भी आपको ध्यान रख लेना है बैक स्टेज में। और यहाँ पर आदि गुरु के नाम से किस संत कवि को माना जाता है? गुरु नानक देव, जो कि सिख संप्रदाय के प्रवर्तक भी रहे हैं, देखना इसको आप ध्यान में रखिएगा। एकमात्र ऐसे ये लेखक रहे जिन जिसने नारी निंदा जो है वो नहीं की थी। ठीक है, ये देखना है आपको। नेक्स्ट आता है चित्रावली किसकी रचना है? तो चित्रावली उस्मान की रचना है देखना, और इसने चुनौती दे डाली थी इसे श्रेष्ठ रचना रचने की। हालांकि इसने स्वयं जो है पूरा का पूरा कॉपी किसको किया था? मलिक मोहम्मद जायसी की पद्मावत का अनुसरण इसने किया था। ठीक है, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। चित्रावली का नायक था सुजान कुमार, जो कि नेपाल के राजा धरणीधर पंवार का पुत्र था। ये प्रश्न भी बहुत बार इसमें आता है और चित्रावली में अंग्रेजी द्वीपी द्वीपों का वर्णन भी आया है। ठीक है, नेक्स्ट आता है पृथ्वीराज रासो में कितने प्रकार के छंदों का प्रयोग हुआ है? तो अड़सठ प्रकार के इसमें छंद थे देखना, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। और इसके साथ साथ यहाँ पर आपको कुछ और चीज़ इसमें याद रख लेनी है कि उनहत्तर इसमें क्या है, समय या सर्ग हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित रचना कौन सी नहीं है? कल और बूढ़ा चांद पर भी मिला, यामा पर भी मिला, परिमल नहीं है, परिमल निराला की रचना है देखना। कितनी नावों में कितनी बार पर भी ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है वो अज्ञेय को मिला है। हो गई है पीर पर्वत सी, इस हिमालय से गंगा निकलनी चाहिए, पंक्ति के लेखक कौन है? बहुत ही फेमस पंक्ति है ये देखना, ये है दुष्यंत कुमार की पंक्तियां। इसकी और भी पंक्तियां रहेंगी जो आपको ध्यान में रख लेनी है। कहाँ तो चिरागा मैं सर, मैं सर था हर घर के लिए, ठीक है, ये वाली पंक्ति जो बड़ी इंपॉर्टेंट है इसकी देखना। और तेरे पाँव के नीचे ज़मीन नहीं है, आ, कमाल तो ये है कि तुझे यकीन ही नहीं है, ये पंक्ति भी इसकी रहेगी, इसको भी आप देखना। पाश की पंक्तियाँ भी इंपॉर्टेंट हैं। लज्जा उपन्यास के लेखक कौन हैं? तो लज्जा उपन्यास जो है इलाचंद्र जोशी का रहा, जिसे घृणामयी के नाम से भी जाना जाता है, और ये आपका मनोविश्लेषणवादी उपन्यास रहा है।
अभिधा, लक्षणा और व्यंजना क्या है? तो ये है आपके शब्द शक्तियों के भेद, ये भी आपको देखने हैं। यहाँ से भी प्रश्न आता है, अभिधा शब्द शक्ति क्या होती है, लक्षणा क्या होती है, व्यंजना क्या होती है, इसको भी थोड़ा सा एक बार जरूर देख के जाइए क्योंकि कभी कभार वहां से भी प्रश्न रहता है। कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकाय पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो ये है आपका यमक अलंकार, इसको भी देखना है आपको। भाषा की पूर्ण सार्थक इकाई ये होता है वाक्य, ये सब लोग जानते हैं आप। समन्वयवाद का प्रवर्तक किसे माना जाता है देखना, ये आप सब लोग जानते हैं तुलसीदास, क्योंकि इसके साहित्य को बोला गया है कि ये समन्वय की विराट चेष्टा है। आपको बताना है कि किसने तुलसी के समन्वयवाद को समन, तुलसी के साहित्य को समन्वय की विराट चेष्टा कहा है, ये आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। विप्लव गायन कविता किसकी है? तो ये है बालकृष्ण शर्मा नवीन की, जो कि आपके किस प्रकार के लेखक रहे? राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के लेखक रहे हैं। हम होंगे कामयाब गीत के रचनाकार कौन हैं? ये हैं गिरिजा कुमार माथुर। यह है we shall overcome का हिंदी अनुवाद, ये भी आप ध्यान रखेंगे। रघुपति राघव राजा राम प्रसिद्ध भक्ति गीत से किसका संबंध रहा है? तो ये है महात्मा गांधी जी का संबंध इसमें रहा। एक भारतीय आत्मा के नाम से किसे माना जाता है? एक भारतीय आत्मा माखनलाल चतुर्वेदी, आप सब लोग जानते हैं, वर्ल्ड फेमस ये क्वेश्चन है। इनमें से प्रतिबंधित कृति कौन सी नहीं है? तो यहाँ पर देखिए सोजे वतन को भी प्रतिबंधित किया गया था अंग्रेज सरकार के द्वारा। इतिहास और संस्कृति इसको मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा बैन कर दिया गया था। चिंगारियां जो कि पांडे बेचन शर्मा उग्र की रचना है, इसको भी जो है बैन कर दिया गया था जो अंग्रेज रहे हैं उनके द्वारा। हुंकार को जो है केवल स्पष्टीकरण मांगा था अंग्रेजों के द्वारा, देखना इसमें हुंकार से, ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका हुंकार, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आ गया, सर्वगुण संपन्न नायक क्या कहलाता है? तो ये है आपका धीरोदात्त नायक, धीर और उदात्त, जो कि सर्वगुण संपन्न रहता है। अंजो दीदी किस विधा की रचना है? तो ये है नाटक, उपेंद्र नाथ अश्क का नाटक है, देखना सबसे प्रौढ़ कृति इनकी यही मानी जाती है। और अंजो दीदी जो है ये मध्यवर्गीय परिवार की जो स्त्री है उसका यहाँ पर प्रतीक है। सही रूप कौन सा है? तो ये आशीर्वाद होगा, देखना ये वाला ऑप्शन नंबर सी, इसको भी आप ठीक कीजिएगा, ये प्रश्न भी बहुत बार पूछता है। अधिकतर अष्टछापी कवियों का संबंध कहाँ से था? तो मैक्सिमम जो थे वो थे उत्तर प्रदेश से, कुछ जो राजस्थान के थे, कुछ गुजरात के थे, एक दो दो। वो आपको बताना है कि कौन जो है उत्तर प्रदेश से नहीं थे। अब मैंने इतना आपको बता दिया। नेक्स्ट है, बाले तेरे बाल जाल में कैसे उलझा दूं लोचन पंक्ति किस छायावादी कवि की है? तो ये जो पंक्तियां हैं ये हैं सुमित्रा नंदन पंत की पंक्तियां, इसको भी आप एक बार जरूर देखना, ये भी महत्वपूर्ण है। छोड़ द्रुमों की मृदु छाया, तोड़ प्रकृति से भी माया, बाले तेरे बाल जाल में कैसे उलझा दूं लोचन, पूरी पंक्ति है इस तरीके से इसकी देखना, इसको याद रखना है। भारत विभाजन पर आधारित भीष्म साहनी की कहानी कौन सी है? तो यहाँ पर भीष्म साहनी की जो कहानी रही है देखना भारत विभाजन पर, यह है अमृतसर आ गया, इंपॉर्टेंट है ये। नदी के द्वीप उपन्यास के लेखक ये हैं अज्ञेय, मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकार ये सारे ही हैं देखना, जितने भी यहाँ पर लिखे हुए हैं इनको एक बार को जरूर देखना है आपको। वायरस किसकी रचना है? तो वायरस पहले तो आपको पता होना चाहिए कि किस विधा की रचना है, यह है नाटक विधा और ये राजेश जैन का नाटक रहा है, इसको देखना है आपको।
अंतस्थ व्यंजनों की पहचान कीजिए। यहाँ पर य र ल व जो हैं ये आपके अंतस्थ व्यंजन हैं। श श स ह ये हैं आपके ऊष्म व्यंजन और चवर्गीय व्यंजन ये आपके स्पर्श व्यंजन हो जाएंगे। ठीक है, इसको आपने देखना है। और लास्ट में जो आपका ये है आपके संयुक्त ध्वनियाँ, संयुक्त वर्ण जिसको आप कहते हैं। ठीक है, संयुक्त व्यंजन भी इसको आप कह सकते हैं। सूरदास को खंजन नयन नाम किसने दिया था? तो अमृतलाल नागर ने देखिए इस शीर्षक से एक उपन्यास लिखा था, बहुत महत्वपूर्ण है देखना। तुलसी को लेकर उसने मानस का हंस लिखा था, जिसमें राम और काम का द्वंद्व दिखाया गया है, ये भी आप देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, तुलसीदास नामक खंड काव्य के लेखक कौन हैं? ये हैं आपके सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जो कि एक खंड काव्य है, ये भी आपको ध्यान में रख लेना है, जिसमें तुलसी के गृह त्याग की घटना दिखाई गई है। एक सौ आठवां प्रश्न है, देवासुर में कौन सा समास है? तो देवता और असुर, इसका विग्रह करने पर हमें बीच में मिला और, और जहां पर भी आता है देखना तो वहां पर हो जाता है आपका द्वंद्व समास। और साथ ही साथ आपको याद रख लेना है कि देवता और असुर एक दूसरे के क्या हैं, विपरीत हैं। कविता हमारे परिपूर्ण क्षणों की वाणी है, यह कथन किसका है? और ये कथन बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है और यहाँ पर भी मैंने इसको रखा हुआ है देखना। जो छायावाद के चारों लेखक हैं इन्होंने कविता को लेकर के जरूर कहा है कुछ ना कुछ, लेकिन यहाँ पर जो पंक्ति है यह है सुमित्रा नंदन पंत की। प्रसाद ने बोला था कि कविता से क्या है अभिप्राय है कि वेदना के आधार पर जो जो हमारी अनुभूतियाँ रही वो शब्दबद्ध होकर जो है कविता बनाती हैं। ठीक है, जबकि निराला ने बोला कि कविता परिवेश की पुकार है। महादेवी वर्मा ने बोला था कि कवि कवि विशेष की भावनाओं का चित्रण है। बड़ी महत्वपूर्ण पंक्तियां देखना ये सारी की सारी। सायोनारा किस भाषा का शब्द है? तो सायोनारा जो है यह है Japanese word, option number A इसका सही हो जाएगा। अल्पप्राण कौन सा इसमें से है? ठीक है, तो अल्पप्राण जो यहाँ पर आएगा देखिए ये है आपका य र ल व वाला, तो यहाँ पर ल जो है ऑप्शन नंबर डी में है। एक सौ बारहवां प्रश्न है, दो भाषाओं के शब्दों से मिलकर बना एक शब्द क्या कहलाता है? तो ये आपका संकर शब्द कहलाता है। जैसे आपके पास है छायादार, दो भाषाओं के मिल, मिलकर बना है, जैसे रेल गाड़ी, ऐसे करके। ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पर ओम जय जगदीश हरे आरती की रचना किसने की थी? ये की थी श्रद्धाराम फिलौरी ने। जबकि जो रामानंद थे देखना, इन्होंने आरती कीजिए हनुमान लला की, ये वाला इसकी रचना जो है इसने की थी। ओके, नेक्स्ट आता है यहाँ पर कलम का सिपाही के लेखक कौन हैं? कलम का सिपाही जो है ये प्रेमचंद की जीवनी है, जो कि मदन गोपाल सॉरी जो कि अमृत राय के द्वारा लिखी गई थी, जबकि मदन गोपाल ने लिखी थी इनके लिए कलम का मजदूर। शिवरानी देवी ने लिखी थी प्रेमचंद घर में। ठीक है, रामानंद के गुरु कौन थे? तो रामानंद के गुरु थे राघवानंद, ये भी आप देखिएगा। राघवानंद के हुए आगे आगे कौन सा? रामानंद। ठीक है, रा, रामानंद के हुए आगे नरहरियानंद, नरहरियानंद का हुआ आगे जो आपके तुलसीदास, ऐसे करके इसको याद रख लेना। टेंडर का हिंदी रूप होता है निविदा, ये भी आप ध्यान रखिएगा। अनुबंध और पेशगी को क्या कहा जाता है ये आप ऑप्शन में जाकर और कमेंट में जाकर जो है वो बता सकते हैं।
नेक्स्ट है यहाँ पर विखंडनवाद के प्रवर्तक कौन हैं, ये हैं जाक देरिदा, इसको भी आपने देखना है। और बाकी जो नाम हैं इन्होंने भी कुछ कुछ अपने वाद चलाए हैं या इनका संबंध किसी न किसी वाद से ज़रूर रहा है, तो एक बार इनको भी पढ़ के जाना है। महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण 1877 की ये पुस्तक रही है, देखना। इसके जो रचनाकार हैं, सॉरी 1977, इसके जो रचनाकार हैं वो कौन थे, ये हैं आपके रामविलास शर्मा। हिंदी का प्रथम कहानी संग्रह किसे माना जाता है, तो हिंदी का पहला जो कहानी संग्रह रहा है ये रहा छाया, जो कि जयशंकर प्रसाद की रचना है, देखना, इसको आप देखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है आभी कहानी के लेखक कौन है, और ये हमारा आज का आखिरी प्रश्न है। तो आभी नामक कहानी जो है देखिए ये हिमाचल प्रदेश में जो भी अभी कॉलेज में है या यूनिवर्सिटी में ये पाठ्यक्रम में शामिल इस कहानी को किया गया है, देखना बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये है हिमाचल के ही लेखक एस आर हरनोट, इसको आपने याद रखना है। तो ये थे आज के 120 प्रश्न। I hope आप लोगों के लिए ये उपयोगी साबित जरूर होंगे। और ये प्रश्न भी प्रीवियस ईयर पेपर के आधार पर ही मैंने बनाया था, देखना लगभग लगभग इसी प्रकार का प्रश्न आपको पीछे पूछे हुए हैं। तो दोनों ही मॉक टेस्ट अभी तक मैंने बिल्कुल वैसे ही रखे हैं जैसे पहले आपको पूछे गए हैं। तो I hope आप लोगों के लिए ये उपयोगी साबित रही होगी ये वीडियो भी। तो बल बहुत जल्द हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप अपनी तैयारियों को अच्छे से करते रहिए। तो तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, शुक्रिया।